अस्सलाम वालेकुम गाइस तो आज हम बनाएंगे ये मज़ेदार से राजमा। तो चलिए ये मज़ेदार से राजमा बनाने शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुकर में डालेंगे राजमा। राजमे को मैंने छः सात घंटे पहले भिगो दिया था। अब इसमें मैं डालूँगी पानी और नमक डालूँगी इसमें। और हम नमक डालने के बाद कुकर की लिड लगा देंगे और करीब तीन से चार सीटियाँ लगा लेंगे। तीन से चार सीटियों में ये अच्छे से गल जाएंगे। तो हम चेक कर लेते हैं कि राजमा गले हैं कि नहीं गले। ये देखिए, राजमा हमारे अच्छे से गल गए हैं। कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है तो इसमें हम डालेंगे ज़ीरा और थोड़ी सी हींग डाल देंगे और हींग और ज़ीरे को एक से दो मिनट पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार प्याज मीडियम साइज़ की चॉप की हुई और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और करीब दो से तीन मिनट के लिए हम प्याज को पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हम। नमक हमने राजमा उबलते में भी डाला था तो इसीलिए हम नमक थोड़ा कम ही डालेंगे। और हमने अच्छे से मिक्स कर दिया मसाले को तो वो क्लिप हमारी डिलीट हो गई थी तो मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्च भी ऐड कर दी है। तो अब हमने मिक्स कर दिया सारे मसाले को। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार टमाटर, जिन्हें हमने कट किया हुआ है, और अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के अंदर। और टमाटर को हम जब तक पकाएंगे मसाले के अंदर तब तक ये अच्छे से गल जाएं और हम भून भी लेंगे मसाले को। उसके बाद जो हमने राजमा उबाला था वो ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। मुझे ग्रेवी कम लग रही है, मैं चावल के साथ खाने के लिए बना रही थी तो मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया था। तो पानी ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा। पानी ऐड करके मिक्स करेंगे और करीब पाँच से छः मिनट अच्छे से पका लेंगे। और ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं तो राजमा हमारा मज़ेदार सा बनकर तैयार है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और एक बार इस तरह से राजमा बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है ये चावलों के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।